पाठ ग्यारह, संबंध बोधक PREPOSITION. राकेश राहुल के साथ पढ़ने जाता है। घर के पीछे पेड़ है। चिड़िया डाल के ऊपर बैठी है। बच्चा माँ की तरफ़ आ रहा है। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में के साथ, के पीछे, के ऊपर और की तरफ़ शब्द संज्ञा शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर इनका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ बता रहे हैं। अतः ये संबंध बोधक अव्यय हैं। संबंध बोधक अव्यय, वे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम के साथ जुड़कर वाक्य के अन्य शब्दों से संबंध का बोध कराते हैं, संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। संबंध बोधक अव्यय के भेद, काइंड्स ऑफ़ PREPOSITION. संबंध बोधक अव्यय का भेद दो आधारों पर किया जाता है। एक, अर्थ के आधार पर। दो, प्रयोग के आधार पर। एक, अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर संबंध बोधक अव्यय के निम्नलिखित भेद हैं। क, कालवाचक, के पहले, के बाद, के आगे, के पीछे आदि। ख, स्थानवाचक, के अंदर, के बाहर, के ऊपर, के नीचे, के बीच आदि। ग, दिशावाचक, सामने, निकट, दूर, समीप, और आदि। घ, साधनवाचक, के द्वारा, के ज़रिए, निमित्त, के माध्यम आदि। न, समतावाचक, के अनुसार, के सदृश, तुल्य, तरह, समान आदि। च, हेतुवाचक, के लिए, के कारण, हेतु आदि। छ, व्यतिरेक वाचक, के अलावा, रहित, सिवाय, अतिरिक्त आदि। ज, तुलनावाचक, की अपेक्षा, के आगे, के समान, के सामने आदि। झ, सहचरवाचक, के संग, के साथ, समेत, सहित आदि। य, विरोधवाचक, प्रतिकूल, के विरुद्ध, खिलाफ, उल्टे आदि। दो, प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर संबंध बोधक अव्यय तीन प्रकार के होते हैं। क, निर्विभक्तिक, ख, सविभक्तिक, ग, उभयविध। क, निर्विभक्तिक। जिन संबंध बोधक शब्दों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से अथवा विभक्ति रहित संज्ञा के बाद ही होता है, उन्हें निर्विभक्तिक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे जीवन भर, घर तक, परिवार सहित, दर्शन मात्र, विद्या विहीन आदि। ख, सविभक्तिक। जिन संबंध बोधक शब्दों का प्रयोग विभक्ति युक्त संज्ञाओं के बाद किया जाता है, उन्हें सविभक्तिक संबंध बोधक कहते हैं। जैसे बुराई के विरुद्ध, वीर महाराणा की भांति, बाण के कारण, पर्वत की ओर, समुद्र के किनारे, कमरे के भीतर आदि। ग, उभयविध। जिन संबंध बोधक शब्दों का प्रयोग उपरोक्त दोनों प्रकार की संज्ञाओं के बाद किया जाता है, उन्हें उभयविध संबंध बोधक कहते हैं। जैसे अ, फोन द्वारा, फोन के द्वारा, ब, लोगों सहित, लोगों के सहित, स, पीठ पीछे, पीठ के पीछे, द, जल बिना, जल के बिना आदि। क्रिया विशेषण और संबंध बोधक में अंतर। क्रिया विशेषण का प्रयोग क्रिया की विशेषता बताने के लिए किया जाता है तथा संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम के साथ होता है। उदाहरण, क्रिया विशेषण क, कक्षा के अंदर बैठो। संबंध बोधक क, कक्षा के अंदर शोर हो रहा है। क्रिया विशेषण ख, हमें पहले जान लेना चाहिए था। संबंध बोधक हम जाने से पहले अवश्य मिलकर जाएँगे। क्रिया विशेषण ग, तुम ऊपर चढ़ो। संबंध बोधक तुम पेड़ के ऊपर चढ़ो। क्रिया विशेषण घ, छात्र भीतर है। संबंध बोधक छात्र कक्षा के भीतर हैं।